आज से हम सेक्टेंटिर की बूक के सोलीशन स्टार्ट करें एकसराइज 1.1 का क्वेस्ट नमबर 1 है हमेरे पास में स्टेट्मेंट दी गी है कि गिवन देट f of x is equal to x to q minus x and f of x is equal to square root x plus 4 इस क्वेस्ट में हमारे पास दो फंक्शन दिये गए हैं f of x is equal to x to q minus x और दूसरा फंक्शन ये गिवन है square root x plus 2 इन डोनों फंक्शन के लिए बारी बारी नहीं ये चार वैस्ट करने हैं f of minus 2, f of 0, f of x minus 1 and f of x to q plus 2 तो बेसिकलिए ये 4 नहीं 8 वैस्ट पहले इस फंक्शन a के लिए ये 4 वैस्ट करें को और फंक्शन b जो गिवन है उसके लिए भी ये 4 वैस्ट सेपरेट नहीं करें तो जब पार्ट a sort करते हैं पार्ट a में हमें जो फंक्शन गिवन है वो ये है कि f of x that is equal to x to q minus x अब हमें इसमें find करना है f of minus 2 अब देखें हमें f of x गिवन है और हमें अब चाहिए f of minus 2 इसका मतलब यह कि जहां जहां पर x था वहां हम minus 2 वोट करने वाले हैं तो राइट साइड पर जब वोट करेंगे तो ये बन जाएगा minus 2 कुरू सो के minus और खिल minus याद रहें सिर्फ x की जगा minus 2 वोट करना है बाकी कुछ भी चेंड नहीं करना जैसे यहां पर negative symbol आउट साइड था में आउट साइड ही रहने दिया और inside जो x है उसको minus 2 से replace करें minus 2 का सो के 4 है और minus minus 2 बन जाएगा तो हमें लपस answer over 6 second value की तरफ आते हैं अब हमें चाहिए f of 0 फंक्शन वही है f of x equal x to give minus x तो जब हमें f of 0 चाहिए तो उस function f में x को 0 पूट करेंगे तो यह बन जाएगा 0 so give minus 0 तो हमारे पास answer होगा 0 minus 0 that is equal to 0 third part में हमें चाहिए f of x minus 1 इसका मतलब यह है कि जो function f of x है उसमें अब x नहीं बलके x minus 1 पूट करना है तो यह बन जाएगा x minus 1 whole so give minus और फिर x की जाएगा x minus 1 इसको simplify करेंगे a minus b whole so give का फार्मूला यूज़ करते हुए a so give plus b so give minus 2ab और फिर यह बन जाएगा minus x plus 1 तो इसको simplify करते हुए हम लिख सकते हैं x so give minus 3x plus 2 ओके तो चौथी value हमारे पास f of x so give plus 4 अब हमें function f of x में x की जगा x so give plus 4 put करना होगा तो यह बन जाएगा x so give plus 4 whole so give and minus x so give plus 4 इसको simplify करते हैं a plus b whole so give का फार्मूला यूज़ करेंगे तो a square mean x square plus square plus b square यानी 4 square और plus 2 a mean टेके टोपन करेंगे minus x square minus 4 बन जाएगा तो फदर simplify करते हुए यह बन जाएगा x power 4 plus 16 plus 8 x square minus x square minus 4 कुछ और simplify कर सकते हैं x power 4 plus 7 x square और plus 2 तो यह हमारे पस यह चारों values पहले function f of x equal x square minus x के लिए हमने find करें अब part b solve करते हैं part b में और part a में just difference एक function करी होगा हमारे पस अब जो function है वो यह है f of x equal square root x plus 2 इस function के लिए हमें अब यह चार values find करी हैं सबसे पहले f of minus 2 f of minus 2 equal होगा square root minus 2 plus 4 तो यह equal होगा square root of 2 इसे यह लिए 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 नमबर 2 अब हमें find करनी है f of 0 की value f of 0 क्या होगा function f में x की जगा 0 put करते हैं कि 0 plus 4 गोल सुके root तो यह बंज़ेगा square root of 4 जो के 2 की तर्ड पार्ट में हमें value find करनी है f of x minus 1 तो उस function में जहां जहां पर x है वहां x minus 1 put करें x minus 1 plus 4 गोल सुके root तो यह बंज़ेगा square root x plus 3 ओके और last में हमें value चाहिए f of x square plus 4 तो function में function जो के है square root x plus 4 तो x की जगा x square plus 4 गोट करें यह x square plus 4 उस x की जगा लिखा गया और function में यह plus 4 अलग से लिए तो इस तरह हमारे पास answer होगा square root x square plus 3 तो याद रखिए जब भी कोई function दिया गया हो और उस function के लिए value find करनी हो तो just this point पर वो value find करनी है और उस function में x की जगा वो point put कर दिया है तो हमें answer ली जाता है उसके बाद question number two में हमें यह value find करनी है f of a plus h minus f of a divided by h and simplify where इस चार हमें function दिये गए है पहले पार्ट में f of x equal है 6x minus 9 फिर sin x है फिर x q plus 2x होगे minus 1 और फिर cause x इन चारों functions के लिए हमें यह find करना है f of a plus h minus f of a divided by h यहाँ h कोई non zero नमगत है आई यह पहला part sort करते हैं पहले पार्ट में हमारे बस जो function है f of x वो equal है 6x minus 9 अब हमें चाहिए f of a plus h f of a plus h minus f of a and whole divided by h तो हम इसे यह भी लिख सकते है 1 over h और bracket में लिख सकते है f of a plus h minus f of a यह सिर्फ अपनी असानी के लिख रहे हैं कि एक बड़ी line लगा कर नीचे हमें divide ना करना पड़े तो यह equal हो जाएगा 1 over h अब bracket में हमें पहले value चाहिए f of a plus h की यानि function f में x की जगा a plus h put करके चलेंगे to 6 into a plus h minus 9 यह हमारे परस value होगी f of a plus h की minus अब हमें value चाहिए f of a की तो f of a किसके equal है यहाँ इस function f of x में x की जगा a put करेंगे तो यह हमें मिलेगा 6 a minus 9 तो अब हम जस्ट इसे simplify करेंगे 1 over h outside इने देखें और bracket के inside लिए बन जाएगा 6 a plus 6 h minus 9 minus 6 a plus 9 हमने तमाँ brackets open कर लिए so plus 9 or minus 9 to cancel होगे minus 6 a और plus 6 a भी cancel होगे तो हमारे बस कुछ इस तरह से simplify होग परांसर है 6 h over h तो h से भी हम h को cancel करें तो हमारे परांसर बस 6 तो second function के लिए हम यही find कर दें second में हमेरे पर function है f of x equal as sin x अब हमें चाहिए f of a plus h minus f of a whole divided by h so उसी तरह हम 1 over h लिख लिख लेते हैं और फिर प्रेपिट के अंदर लिखते हैं f of a plus h minus f of a so 1 over h अब f of a plus h किसके equal है इस function f of x में जब x की जगा a plus h put करेंगे तो यह बन जाएगा sin a plus h और minus sin a तो इस तरह यहां से further ही से simplify भी किया जा सकता है sin p minus sin q के एक formula first year में आप पढ़ चुके हों sin p minus sin q जो की equal होता है 2 time cos p plus q by 2 and sin sin p minus q first year के trigonometry में exercise 10.4 से पहले आपने यह बढ़ा होता 10.3 10.4 तो यहां यह a plus h को अगर हम ऐज़ा p और a को ऐज़ा q लेकर चलें तो यह कुछ इस तरह से simplify हो सकता है 1 over h sin p minus sin q जो की equal है 2 cos p plus q a plus h plus a and divided by 2 sin p minus q by 2 p minus q divided by 2 तो यह equal हो जाएगा 1 over h और bracket के inside 2 time cos अब a plus a 2 a plus h divided by 2 अब यह सारे के नीचे 2 है तो क्यों आम इनको अलग अलग divided by 2 लिखें और sin a और minus 1 दूसरे से cancel हो जाएगे और h पर 2 लिखा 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 तो simplify होकर हमारे पास आमसर कुछ इस फॉर्म में लिखा जा सकता है 2 divided by h cos इस 2 से भी यह 2 cancel हो जाएगे और bracket में होगा a plus h by 2 and sin h by 2 ओके third function हम consider करते हैं third function है हमारे पास f of x that is equal to x q plus 2 x minus 1 यह उपर हम लिख चुके है x q plus 2 x square minus 1 इस function के लिए भी हमें value find करनी होगी f of a plus h minus f of a whole divided by h तो हम इसे लिख सकते हैं 1 over h और bracket के inside f of a plus h minus f of a so values put करेंगे 1 over h f of a plus h function f में x की जगा a plus h put करके इसे simplify जएगी तो यह बन जाएगा a plus h q plus 2 into a plus h square minus 1 यह value थी हमारे पास f of a plus h की minus अब f of a की value क्या होगी वो होगी aq plus 2 aq minus y तो हमने values तो put करनी है f of a plus h अब हमारे पास f of a की अब हमारा काम है कि इसको simplify कि आजे हम इसे लिख सकते हैं 1 over h और brackets open करेंगे यह बन जाएगा a plus h whole cube plus 2 into a plus h whole square minus 1 minus a cube minus 2 sorry it's okay minus 2 a square minus minus plus 1 so 1 over h अब formula open करेंगे a plus b whole cube a plus b whole cube जोके equal होता है a cube plus b cube b जोके h है so h cube plus 3 a square b 3 a square h plus 3 a b square यानि 3 a h square plus 2 और a plus h whole square open करेंगे तो यह बन जाएगा a square plus h square plus 2 a h minus 1 minus a cube minus 2 a square और plus 1 as it is right तो यहाँ से जो possible cancellations गो सकती है वो हम यहीं कर लिते हैं minus a cube plus a cube से cancel होगा plus 1 or minus 1 we cancel होजाएगे so हम इसे लिखेंगे h हम कॉमन ले सकते हैं h यहाँ से कॉमन लेंगे यह पहले से divide हो रहा है और यहाँ प्रेक्ट के inside होगा h square plus 3 a square plus 3 a h plus 2 h and plus 4 a तो h से h cancel हो जाएगे और हमारे पास answer होगा h square plus 3 a square plus 3 a h plus 2 h and plus 4 a okay तो last में हमारे पास जो function given है वो यह है कि f of x that is equal to cos x इस function के लिए भी हमें value find करनी होगी f of a plus h minus f of a whole divided by h so इसको भी हम वैसे लिखते है 1 over h or bracket के inside f of a plus h minus f of a f of a plus h यहां किसके equal है वो equal होगा cos into a plus h f of a जो के cos a है अब यहां तक भी हमारा question ठीक है लेकिन simplified formula लिखने के लिए यहां हम एक formula जुश करने वाले cos b minus cos q cos b minus cos q equal होता है minus 2 sin sin b plus q by 2 and sin b minus q by 2 यह trigonometric का formula जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं sin b minus sin q के लिए एक formula और इसी तरह cos b minus cos q के लिए भी है तो यहां इसको a plus h को हम as a b और just a को as a q लेकर चलें simplify करेंगे तो यह हमराइब पस इकोल होगा 1 over h cos b minus cos q जो के है minus 2 sin p plus q a plus h plus a divided by 2 add sin p minus q by 2 a plus h minus a divided by 2 तो यह equal होगा 1 over h और bracket के inside minus 2 sin अब sin के inside a और a add होगे तो इसी बच्ज़े कर 2 a और plus h अब 2 इन दोनों के लिए डिवाइड हो रहा है वो हम अलगे लगे डिवाइड कर सकते हैं इसी तरह sin में a और minus a cancel हो जाएंगे और यहाँ होगा h by so हम इसे लिख सकते हैं minus 2 divided by h sin यह 2 और यह 2 भी cancel होगे तो a plus h by 2 and sin h by 2 तो इस तरह मारे बास को सान्वर बुपी तो